दोस्तों आपने अक्सर सुना होगा के सांप और नेवले में काफी जादा दुशमनी होती है और दोनों एक दूसरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं लेकिन इस बारे में कोई नी जानता है कि ये दोनों एक दूसरे के इतने बड़े दुशमन क्यों होते हैं तो चलिए जानते हैं, डर्सल साप जमीन के अंदर रहने वाला एक जीव है और साप उन्ग सबी के लिए दुश्मन बन जाता है जो जमीन के अंदर रहकर अपना घर बनाते हैं क्योंकि साप उनके घरों में गोस कर या तो उनके अंडे खा जाता है या फिर उनके बच्चों को खा जाता है और जाहिड सी बाते कोई नहीं चाहेगा कि कोई उनके बच्चों को या उनके अंडों को खाए इसलिए नेवले को डर होता है कई साप उसके बच्चों को ना खा जाए इसलिए नेवले सापों से लड़ते हैं और सापों के जहरका नेवले की उपर ज़्यादा असर नहीं होता इसलिए इस लडाई में अक्सर नेवला ही जीतता है और दोस्त एक बात ये भी है कि साप नेवले को अपने बोजन के रूप में देखता है और नेवला साप से अपनी जान बचाने के लिए लड़ता है और इसी वएसे दोनों लड़ते रहते हैं तो दोस्त आज से पहले आपको ये जानकारी पताती ही तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बता है और ऐसी इंटरस्टिंग इंफर्मेंट